मैं कितना लकी हूँ ना रबीना, जो तुम जैसी पत्नी मिली है, जो इतनी कम सैलरी में पूरा महीना आसानी से चला लेती है। ये कैसा
Blind Kotha ये Kooku पर रिलीज वेब सीरीज है और ये Kooku पर सबसे ज़्यादा बार देखी जाने वाली वेब सीरीज है। तो चलिए जानते हैं कि क्या खास है इस वेब सीरीज में। इस सीरीज की मेन कास्ट में आपको रिया सिंह और गौरव सिंह देखने को मिलने वाली है। सीरीज एकदम हॉट होने वाली है क्योंकि इसमें आपको खूब सारे बोल्ड और एरोटिक सीन देखने को मिलती है। अब बात करते हैं स्टोरी की। कहानी में हमें एक हस्बैंड वाइफ रश्मि और गौरव को दिखाया जाता है और गौरव की सैलरी इतनी नहीं होती है कि वह घर के साथ साथ रश्मि को भी सारा खुशी दे सके, इसलिए रश्मि एक कोठा ज्वाइन कर लेती है जिसका नाम blind Kotha होता है। और रश्मि हर हफ्ते blind Kotha पर जाती है जहां पर उसे किसी कस्टमर के साथ रात बिताने के लिए बहुत सारे पैसे मिलते हैं और इस बात की खबर गौरव को नहीं होती है। और गौरव अच्छी तनख्वाह के लिए काफ़ी मेहनत करता है और उसकी मेहनत को देखकर बॉस उसकी सैलरी बढ़ा देता है और साथ में कुछ ये देखकर गौरव काफ़ी खुश हो जाता है और बॉस को इनवाइट करता है डिनर के लिए अपने घर। और गौरव रश्मि को बिरयानी पकाने के लिए कहता है और रात में जब बॉस गौरव के घर आता है तो वह रश्मि को देखकर चौंक जाता है क्योंकि वह काफ़ी ठरकी मिजाज का होता है और वह blind Kotha कई बार जा चुका है जहां पर उसने रश्मि के साथ कई बार पलंग तोड़ किया है और रश्मि भी उसे पहचान जाती है और वह किचन की ओर चली जाती है। और बॉस भी रश्मि के साथ कई बार सेक्स कर चुका है, इसलिए वह भी रश्मि के पीछे किचन चला जाता है और पीछे से रश्मि को पकड़ लेता है और रश्मि भी कुछ नहीं कहती है और बॉस रश्मि की लेने का मन बना लेता है और वह गौरव को आइसक्रीम लाने के बहाने बहुत दूर भेज देता है और फिर रश्मि के साथ पलंग तोड़ कार्यक्रम स्टार्ट कर देता है और रश्मि की काफ़ी देर तक ले रहा होता है कि तभी गौरव आ जाता है और जैसे ही घर के अंदर आता है तो वह बॉस और रश्मि को गलत स्थिति में पाता है और वह काफ़ी गुस्सा हो जाता है और रश्मि को भला बुरा कहने लगता है। तभी बॉस गौरव को सच बताता है कि तुम्हारी पत्नी एक कोठे वाली है और मैं इसकी कई बार ले चुका हूँ। और वह गौरव को दस हज़ार रुपये ये कहकर पकड़ा देता है कि ये दस हज़ार रुपये इसकी आज की फीस है। अगर आप इस वेब सीरीज को देखना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दे, चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दे। मिलते हैं किसी और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।